आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा प्रश्न है कि सिद्ध कीजिए कि sine ten degree into sine fifty degree into sine sixty degree into sine seventy degree बराबर होगा रूट थ्री बटा सिक्सटीन के। तो चलिए प्रश्न को हल करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले क्या करेंगे, दिए गए समीकरण को हम लिख लेते हैं। क्या दिया गया है, sine ten degree into sine fifty degree into sine sixty degree into sine seventy degree equal to बराबर रूट तीन बटा सोलह। ये देखिए ये दिया गया है। अब हम क्या करेंगे, प्रश्न को हल करने के लिए दिए गए समीकरण के हम बाएँ पक्ष को लेंगे। तो बाएँ पक्ष क्या है, एल एच एस बराबर हमारे पास क्या आ जाएगा, हमें मिलेगा sine ten degree into sine fifty degree into sine sixty degree into sine seventy degree. ये हमारे पास दिए गए समीकरण का बायां पक्ष है। अब देखिए प्रश्न को आगे हल करने के लिए हम यहाँ पर एक सर्वसमिका का उपयोग करेंगे। देखिए two sine A into sine B ये किसके बराबर होता है, ये बराबर होता है cos A minus B minus cos A plus B, इसके बराबर होता है। तो देखिए अब हम इस सर्वसमिका का उपयोग करके दाहिने पक्ष को क्या लिख सकते हैं, हम बाएँ पक्ष को एल एच एस बराबर हम यहाँ से लिखेंगे। सबसे पहले लिखेंगे हम यहाँ पर दो से गुणा करेंगे और दो से भाग देंगे, तो यहाँ पर लिखेंगे एक बटा दो इंटू साइन टेन डिग्री। और देखिए साइन सिक्सटी डिग्री का मान क्या होता है, ये होता है रूट तीन बटा दो, ये लिख दिया हमने। और यहाँ पर देखिए क्या आ जाएगा, देखिए दो गुणा यहाँ पे कर देंगे और लिखेंगे sine seventy degree into sine fifty degree. अब यहाँ पर देखिए इस भाग में हम सर्वसमिका का उपयोग करेंगे। तो अगले स्टेप में हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर देखिए इसका गुणा करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, रूट तीन बटा चार इंटू साइन टेन डिग्री। और यहाँ पर हमें क्या मिलेगा, कॉस ए माइनस बी यानी सत्तर में से पचास घटाएंगे तो हमें मिलेगा कॉस का बीस डिग्री। तो यहाँ लिखेंगे कॉस का बीस degree minus cos A plus B यानी सत्तर प्लस पचास, ये कितना हो गया कॉस एक सौ बीस डिग्री, ये आ गया हमारे पास। अब देखिए यहाँ पर हम फिर से क्या करेंगे, एक सर्वसमिका का उपयोग करेंगे। कॉस नब्बे डिग्री प्लस एक्स ये किसके बराबर होता है, ये बराबर होता है माइनस साइन एक्स के बराबर होता है। तो यहाँ पर हम देखिए क्या करेंगे, इसका उपयोग करके कॉस 120 डिग्री क्या लिख सकते हैं, कॉस 90 प्लस 30 डिग्री, तो ये क्या बन जाएगा माइनस का कॉस साइन 30 डिग्री। तो अगले स्टेप में हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, देखिए रूट तीन बटा चार इंटू साइन टेन डिग्री और यहाँ पर क्या आ जाएगा कॉस ट्वेंटी डिग्री, क्या लिख सकते इसके स्थान पर क्या आएगा माइनस का साइन थर्टी डिग्री, तो ये क्या लिख सकते हैं यहाँ पर प्लस आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस, प्लस का साइन तीस डिग्री आ जाएगा हमारे पास, ये आ गया हमारे पास। अब देखिए अब क्या करते हैं यहाँ पे, अब हम रूट तीन बटा चार इंटू साइन टेन डिग्री का यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर गुणा कर देंगे तो हमें क्या मिलेगा? रूट तीन बटा चार इंटू इसको क्या लिख सकते हैं? हम यहाँ पर इसको लिखेंगे sine ten degree into cos twenty degree plus ये कितना हो जाएगा? रूट तीन बटा चार और साइन तीस डिग्री का मान क्या होता है? ये होता है एक बटा दो। तो ये आ गया हमारे पास इंटू साइन टेन डिग्री। देखिए इस प्रकार लिख सकते हैं। अब अगले स्टेप में क्या करेंगे? हम यहाँ पर फिर से एक सर्वसमिका का उपयोग करेंगे। कौन सी? देखिए two cos A into sine B ये किसके बराबर होता है? ये बराबर होता है sine A plus B minus sine A minus B के बराबर होता है। तो यहाँ पर देखिए इसका उपयोग करेंगे, किस प्रकार हम लिखेंगे? समीकरण के बाएँ पक्ष को हम क्या लिख सकते हैं? एल एच एस बराबर, देखिए रूट तीन बटा चार पहले से था, और अब हम क्या करेंगे? दो से गुणा करेंगे, दो से भाग देंगे तो यहाँ से एक बटा दो बाहर लिख लेते हैं, और अंदर क्या लिखेंगे? Two into cos twenty degree into sine ten degree. देखिए ये आ गया हमारे पास, और यहाँ पर क्या आ जाएगा? प्लस का रूट तीन बटा कितना, देखिए कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा रूट तीन बटा आठ इंटू साइन टेन डिग्री, ये आ गया हमारे पास। अब देखिए इसको आगे थोड़ा हल करेंगे सर समीकरण का उपयोग करके, तो हमें क्या मिलेगा? देखिए यहाँ पर आ जाएगा रूट तीन बटा ये हो जाएगा आठ, और यहाँ पर क्या मिलेगा? साइन ए प्लस बी यानी बीस प्लस दस कितना हो जाएगा? साइन तीस degree minus sine A minus B यानी बीस माइनस दस कितना आ जाएगा? साइन टेन डिग्री, ये आ गया प्लस रूट तीन बटा आठ इंटू साइन टेन डिग्री, ये हमारे पास पहले से था। अब देखिए क्या करेंगे, रूट तीन बटा आठ का ब्रैकेट के अंदर गुणा कर देंगे, क्या आ जाएगा हमारे पास? रूट तीन बटा आठ और साइन तीस डिग्री का मान क्या होता है? ये होता है एक बटा दो, तो यहाँ पे लिख दिया माइनस रूट तीन बटा आठ into sine ten degree plus root तीन बटा आठ इंटू साइन टेन डिग्री। तो देखिए ये माइनस का और ये प्लस का हो गया दोनों कैंसिल, तो यहाँ से हमारे पास क्या आ गया? एल एच एस बराबर हमारे पास आ गया रूट तीन बटा सोलह, और यही हमें सिद्ध करना तो ये किसके बराबर हो गया? दाहिने पक्ष के बराबर हो गया। तो बायां पक्ष दाहिने पक्ष के बराबर हो गया और यही हमें सिद्ध करना था। तो यहाँ पर हमारा प्रश्न हल होता है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।